व्याख्यान 35। तो अब तक हमने चर्चा करी है चुंबकीय क्षेत्र के बारे में, इसके वेक्टर पोटेंशियल के बारे में और इनको निकालने के लिए नियम तथा समीकरणों के बारे में। और हमने पिछले व्याख्यान में देखा कि जो वेक्टर पोटेंशियल होता है वह एक पॉइसॉन समीकरण का अनुसरण करता है और इसको हल करने पर हमको जो इसके लिए सूत्र मिलता है वह इस प्रकार से होता है। तो ये तो एक व्यापक बात हो गई। अब हम ध्यान देंगे कि वह क्या छोटी सबसे इकाई है जिससे चुंबकीय क्षेत्र या वेक्टर पोटेंशियल मिल सकता है। तो इस व्याख्यान की चर्चा का विषय होगा वेक्टर पोटेंशियल ए आर के लिए बहु ध्रुवीय प्रसार या मल्टी पोल एक्सपेंशन। और विशेष रूप से हम कोई आगे के बहुत बड़े ध्रुवों पर नहीं जाएँगे, विशेष रूप पर हम द्विध्रुव की बात करेंगे। और तत्पश्चात हम देखेंगे कि एक दिए हुए धारा परिपथ के लिए चुंबकीय द्विध्रुव अर्थात डाइपोल का मान। तो ये हमारी चर्चा का विषय रहेगा। तो इसको आगे बढ़ाते हुए हम कहना चाहेंगे कि जिस प्रकार से हमने वी आर अर्थात इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल या विद्युत विभव का द्विध्रुवीय मान निकाला था, अर्थात एक विद्युत द्विध्रुव के लिए इसका मान निकाला था जो कि वी आर बराबर one upon four pi epsilon zero P dot R बटा आर क्यूब्ड या one upon four pi epsilon zero P dot R unit vector बटा आर स्क्वायर, ये निकला था। उसी प्रकार हम ए के लिए भी एक द्विध्रुव द्विध्रुव से होने वाला इसका मान वो निकालेंगे। जो अंतर भी आपको बता दूँ, विद्युत विभव तथा वेक्टर पोटेंशियल जो हम निकालेंगे के विस्तार में अंतर यह है कि विद्युत विभव के लिए हमें एक कुल आवेश भी मिलता है। और फिर उसका अगला पद द्विध्रुव होता है। परंतु ए आर के लिए सबसे छोटी इकाई जो ए आर बराबर नॉन ज़ीरो दे, वह एक द्विध्रुव ही होती है। अर्थात चुंबकीय क्षेत्र के लिए कोई आवेश या मोनोपोल नहीं होता। तो चुंबकीय क्षेत्र में ए आर बराबर mu zero upon four pi कुछ क्यू मैग्नेटिक और कुछ वेक्टर के जैसी चीज़ यह नहीं होती है। ये आप ध्यान में रखें। तो जो सबसे छोटी इकाई है जो ए आर देगी वह एक द्विध्रुव या डाइपोल होता है। तो अब हम इसकी गणना करते हैं। तो इसके लिए हम फिर से ये अक्ष बना ले रहे हैं और मानते हैं कि मूल बिंदु के पास कोई धारा का परिपथ है आई, और इससे होने वाले जो प्रभाव है उसमें से एक चुंबकीय प्रभाव है। तो हम दूरी आर पर इससे बनने वाले वेक्टर पोटेंशियल का मान निकालना चाहते हैं और यहाँ पर हम मानेंगे कि आर काफ़ी अधिक, बहुत बड़ा है परिपथ के आकार से। इसी कारण हम एक बाइनोमियल एक्सपेंशन या द्विपद विस्तार कर सकेंगे। तो जब हम इसका सूत्र लिखते हैं कि ए आर हम निकालना चाहते हैं, इसका सूत्र है mu zero upon four pi, जो कि हमने पहले निकाला है, जे आर प्राइम बटा R minus R prime D V prime. अब क्योंकि मैं यहाँ पर एक तार ले रहा हूँ जो कि एक पतला तार है, तो यहाँ पर लिख देते हैं एक पतला तार है। तो मैं चाहूँगा कि ये इंटीग्रल मैं आई और इस पतले तार की लंबाई के रूप में लिखूं। तो आप ध्यान करें कि एक बायो-सेवर्ट के नियम के व्याख्यान में हमने जो integral dl prime cross r minus r prime बटा r minus r prime cubed वह आ रहा था और सामने इसके म्यू ज़ीरो आई बटे फोर पाई है, इसको बदला था और इसको हमने एक कुछ तर्क देकर बदला था और इसको इस रूप में ले आए थे जो मैं अब दिखा रहा हूँ। Mu zero upon four pi J r prime cross r minus r prime बटा r minus r prime cubed d v prime. तो हम जो धारा वाला इंटीग्रल था उसको हम एक आयतन वाले इंटीग्रल में ले आए थे। अब हम ठीक उसका उल्टा कदम लेंगे। तो अब हम उसी कदम को उल्टा लेते हुए लिखेंगे कि इस परिपथ के लिए ए आर बराबर हो जाएगा mu zero I upon four pi integral d l prime over r minus r prime, और ये हम पूरे परिपथ के ऊपर ले लेंगे। तो ये मैं आपके लिए अभ्यास के तौर पर छोड़ रहा हूँ, दिखाना आपके लिए अभ्यास के रूप में छोड़ा जा रहा है। तो ये आप दिखाएँगे तो अब हमारे लिए बड़ा सरल है आगे का कार्य। हमने क्या करा है कि इस परिपथ के लिए जिसमें धारा आई बह रही है, एक आर दूरी पर वेक्टर पोटेंशियल के लिए सूत्र लिखा है जो कि इस प्रकार है, ए आर बराबर म्यू ज़ीरो आई बटा four pi integral d l prime over r minus r prime, ये इसके पूरे के ऊपर है। अब चूंकि mod r is much greater than mod r prime, क्यों? क्योंकि ये तो परिपथ के आकार पर निर्भर करता है, और हम पहले ही मान चुके हैं कि आर इस आकार से बहुत अधिक बड़ा है, तो इसलिए ऐसा है। तो अब हम one over r minus r prime को इसका विस्तार कर सकते हैं इस प्रकार से। ये होगा one upon r square plus r prime square minus two r vector dot r prime vector की पावर वन हाफ। और इसको यदि हम द्विपद प्रमेय या बाइनोमियल प्रमेय से लिखें और आर प्राइम में केवल रेखीय रेखीय पद तक रहें तो इसका मान हो जाएगा one upon r one plus r dot r prime बटा आर स्क्वायर. और जो उच्च श्रेणी के इसके इनको हम नहीं ले रहे हैं, इसलिए अब मैं लिख सकता हूं कि ए आर वेक्टर बराबर म्यू ज़ीरो आई बटा four pi integral d l prime upon r one plus r vector dot r prime vector बटा आर स्क्वायर. आप देख रहे हैं कि ये थोड़ा सा अधिक जटिल है विद्युत विभव की अपेक्षा, क्योंकि यहाँ पर हम एक तो क्रॉस प्रोडक्ट लेते हैं, दूसरा लाइन इंटीग्रल को पूरा करते हैं, तो ये थोड़ा सा अधिक जटिल होता है। और आप धैर्य के साथ इसको सीखें, खुद इसका अभ्यास करें, तो धीरे धीरे आपके लिए भी बहुत सरल हो जाएगा। तो अब पुनः मैं ये चित्र बना देता हूँ। हम एक विद्युत परिपथ जिसकी अब मैं लिख देता हूँ कि एक आर प्राइम दूरी पर हमने डी एल प्राइम रेखी खंड लिया है और आर पर हम इसका वेक्टर पोटेंशियल निकाल रहे हैं। तो यदि हम आर प्राइम को केवल रेखीय विस्तार तक रखें तो जो सूत्र आता है वह है ए आर बराबर म्यू ज़ीरो आई बटा four pi integral d l prime, और ये इंटीग्रल पूरे परिपथ के ऊपर है तो इसको हम गोले से बताते हैं, divided by r one plus r dot r prime बटा आर स्क्वायर. तो इसको यदि हम लिखें खुलकर तो ये होगा mu zero I upon four pi r integral d l prime plus mu zero I upon four pi r cubed integral d l prime r dot r prime. अब यदि मैं एक परिपथ लेता हूँ और इस पर dl prime को इंटीग्रेट करता हूँ पूरे परिपथ पर, तो आप देखेंगे कि dl prime तो वापस ही उसी बिंदु पर आ जाता है जहाँ पर शुरू करा, तो ये शून्य हो जाएगा। इसलिए ए आर बराबर है mu zero I upon four pi r cubed integral d L prime r dot r prime. तो इसका अर्थ यह हुआ कि पहला जो पद है इसमें है ही नहीं, तो इसको हम लिख देते हैं कि ए आर बराबर mu zero I upon four pi r integral d L prime बराबर शून्य का अर्थ यह है कि कोई स्वतंत्र चुंबकीय आवेश नहीं होता है। यदि होता तो यह एक वन ओवर आर पोटेंशियल देता, जैसा कि हमने विद्युत विभव में देखा कि एक स्वतंत्र आवेश वन ओवर आर पोटेंशियल देता है। यहाँ पर वन ओवर आर पोटेंशियल है ही नहीं, इसका अर्थ यह है कि कोई स्वतंत्र चुंबकीय आवेश नहीं है। ये एक दूसरा तरीका है देखने का कि कोई स्वतंत्र चुंबकीय आवेश नहीं है। तो अब हमें निकालना है इस परिपथ के लिए ए आर बराबर म्यू ज़ीरो आई बटा फोर पाई आर क्यूब्ड, और इस परिपथ के ऊपर हम ले रहे हैं ये integral r dot r prime. फिर से आपको ध्यान दिला दूँ कि आर प्राइम मूल बिंदु से इस परिपथ के किसी बिंदु की दूरी है, और यहाँ पर हमने dl prime एक रेखीय खंड लिया और हम इसके ऊपर इसका समाकलन कर रहे हैं। तो इसको निकालने के लिए अब हम दो कदम लेंगे। पहला यह है कि यदि आप याद करें तो तीन वेक्टर अगर हम लें A cross B cross C, ये ए बी सी का वेक्टर पोटेंशियल से कोई यहाँ पर संबंध नहीं है, ये हम तीन वेक्टर ले रहे हैं जो देते हैं A dot C B minus A dot B C. अब ए की जगह मैं लिख देता हूँ R cross B की जगह लिख देता हूँ D L prime cross C की जगह लिख देता हूँ आर प्राइम, तो ये बराबर हो जाएगा R dot R prime D L prime minus R dot D L prime R prime. इसलिए R dot R prime D L prime integral बराबर हो जाएगा आर क्रॉस, अब इंटीग्रल को मैं इस तरीके से लिख सकता हूं और आर को बाहर ले लिया है क्योंकि आर पर इंटीग्रल है ही नहीं, plus integral R dot D L prime R prime. अब यदि आप ये एक कोई सा भी परिपथ लें और मूल बिंदु से आर प्राइम दूरी लें और इस पर एक डी एल प्राइम लें तो ये एक क्षेत्रफल देता है एक त्रिभुज के बराबर। और यहाँ पर तो आर प्राइम और डी एल प्राइम एक दूसरे के लंबवत दिख रहे हैं, तो मैं एक दूसरा चित्र बनाता हूँ जिसमें ऐसा नहीं होगा। ये मूल बिंदु से यहाँ पर आर प्राइम है और ये डी एल प्राइम है, ये कोण थीटा मान लेते हैं, तो ये एक त्रिभुज बन रहा है। और पहले ऑर्डर, फर्स्ट ऑर्डर तक D L prime cross R prime बराबर होगा इसका मान D L prime sine theta R prime, और ये इस त्रिभुज के क्षेत्रफल का दुगना होगा। और यदि आप दाएं हाथ का नियम का प्रयोग करें तो इस परिपथ में जो क्षेत्रफल है उसकी दिशा बाहर की ओर होगी, परंतु हमने D L prime cross R लिया है तो इसकी दिशा उल्टी ओर है। तो यदि मैं D L prime cross R prime को वेक्टर फॉर्म में लिखूं तो ये हो जाएगा माइनस टू डी एरिया इस क्षेत्र के। तो इसका जो इंटीग्रल होगा तो integral D L prime cross R prime बराबर होगा minus two integral डी ए जिसको हम लिख सकते हैं माइनस टू, इसका क्षेत्रफल ए मान लेते हैं। इसलिए R cross D L prime cross R prime बराबर है minus two R cross A, जिसको मैं लिख देता हूँ plus two A cross R. तो ये तो पहला पद निकल गया। अब जो दूसरा पद हमने निकालना है वह है R dot D L prime R prime. इसको मैं यदि खोलकर घटकों के फॉर्म में लिखूं तो ये हो जाएगा R dot D L prime X prime I plus R dot D L prime Y prime J plus R dot D L prime Z prime K. अब हम पहले पद को निकालेंगे, पहले इंटीग्रल को निकाल देंगे, फिर देखेंगे दूसरों को हम आसानी से पद दूसरे इंटीग्रल्स को समझ सकते हैं क्या उनका मान होगा। तो पहला जो इंटीग्रल है वह है R dot D L prime X prime. ये इंटीग्रल प्राइम वेरिएबल के ऊपर है, तो इसको मैं लिख सकता हूँ integral X prime R vector dot D L prime, और ये पूरे परिपथ के ऊपर है। और अब मैं स्टोक्स प्रमेय का प्रयोग करूंगा और इसको लिखूंगा कर्ल प्राइम के ऊपर X prime R dot D A. अब निकाल लेते हैं ये कर्ल, तो curl prime X prime R बराबर होगा I J K d by d x prime d by d y prime d by d z prime X prime X X prime Y X prime Z. और ये जब आप निकालेंगे तो इसका मान आएगा minus J Z plus K Y. और जब इसका हम यह डॉट प्रोडक्ट लेंगे तो ये बराबर आ जाएगा जे डॉट डी ए हो जाएगा डी ए का वाई घटक z plus D A का z घटक y, और यह है आर क्रॉस डी ए का x घटक। तो यदि हम इस इंटीग्रल को लिखें R dot D L prime R prime और सभी घटकों को लें तो यह है R dot D L prime X prime I दिशा में plus R dot D L prime Y prime Y दिशा में plus R dot D L prime Z prime इस दिशा में। और पहले का मान तो हम निकाल ही चुके हैं तो ये बराबर आ जाएगा R cross D A X I दिशा में plus D A Y J दिशा में प्लस डी ए जेड के दिशा में इंटीग्रल। और ये हो गया आर को हम बाहर ले सकते हैं, integral D A cross product है ही है तो ये बराबर हो गया आर क्रॉस ए, अर्थात माइनस ए क्रॉस आर. अब जब हम सभी पदों को एक साथ लेंगे तो आप देखेंगे कि integral R dot R prime D L prime बराबर हो जाएगा two A cross R minus A cross R, जो हो गया ए क्रॉस आर. और इसलिए जो सबसे पहला पद जो शून्य नहीं है ए आर के लिए, वह आएगा, वह होगा mu zero I upon four pi R cubed A cross R. अब हम परिभाषा देते हैं, क्योंकि अब ये ए जो है वन अपॉन are square जैसा जा रहा है, तो परिभाषा देते हैं कि यह द्विध्रुव या डाइपोल से ही आएगा, तो हम आई ए को बोलते हैं ये एक चुंबकीय डाइपोल या चुंबकीय द्विध्रुव है। तो एम चुंबकीय द्विध्रुव या डाइपोल। इसलिए हम देख रहे हैं यह हो जाएगा ए आर बराबर हमने निकाला म्यू ज़ीरो आई बटा four pi R cubed A cross R, और आई ए को हमने परिभाषा दी है एम की, तो mu zero upon four pi M cross R upon R cubed. और यदि हम आर के यूनिट वेक्टर के रूप में इसको लिखना चाहें तो यह हो जाएगा mu zero upon four pi M cross R unit vector बटा आर स्क्वायर. तो अब इसकी हम तुलना कर लेते हैं।
विद्युत विभव से। तो बाईं ओर मैं लिखूँगा वी आर, दाईं ओर मैं लिखूँगा ए आर, और हम देखते हैं कि यहाँ पर Q से मिलता है वी आर बराबर one upon four pi epsilon zero Q upon R, और यहाँ पर कोई Q चुंबकीय नहीं है। फिर हम देखते हैं कि P से वी आर बराबर one upon four pi epsilon zero P dot product R unit vector बटा R square, one over R, one over R square. और यहाँ पर पहला पद ही वही है। यहाँ पर हमें मिलता है M से ए आर बराबर mu zero upon four pi M cross R unit vector बटा आर स्क्वायर. तो आप देखते हैं कि पहला जो सबसे छोटा कोई इकाई चुंबक में है जो चुंबकीय क्षेत्र देती है वह एक डाइपोल है। और इसके बाद, हालाँकि मैंने ये गणना नहीं करी है, हम ई निकाल सकते हैं जो माइनस ग्रेड ऑफ we होगा, और इसका मान आता है, मैं पूरा करने के लिए लिख देता हूँ, three P R minus P बटा आर क्यूब्ड। और इसी प्रकार बी का मान आता है कर्ल ऑफ ए से, और ये मैं आपके लिए छोड़ता हूँ क्या इसका मान होगा, क्या इसमें एम क्रॉस आर आएगा या एम डॉट आर आएगा, ये आप निकाल के देखिएगा। तो ये हमने एक तुलना कर ली। अब हम एक उदाहरण देते हैं एम निकालने का, जिससे आपको पता चलेगा कि कैसे इसको हम क्षेत्रफल से इसका संबंध निकालते हैं। और यह उदाहरण मैंने ग्रिफिथ्स से लिया है। तो दिए गए परिपथ में धारा आई बह रही है।
इसका चुंबकीय द्विध्रुव एम निकालिए। और आपको जो परिपथ दिया हुआ है वह इस प्रकार है, ये एक्स वाई जेड है। तो ऊपर की ओर एक धारा ऐसे बह रही है, फिर ये नीचे की ओर आता है और ये इस तरीके से मिलता है। तो जैसे एक पुस्तक मानो कि मोड़ के रख दी गई हो, इस तरह से ये है और आई इस ओर से बह रहा है। ध्यान दें कि आप यदि इसके बहुत पास चुंबक क्षेत्र या वेक्टर पोटेंशियल निकालेंगे तो उसमें आप द्विध्रुव निकालेंगे और उसके ऊपर के भी पद निकालेंगे, लेकिन हम यहाँ पर गणना करना चाहते हैं केवल द्विध्रुव की। तो द्विध्रुव का मान होगा एरिया गुणा आई। अब इसमें आप इसको एक आसान तरीके से निकाल सकते हैं यदि इस परिपथ को दो भागों में बांट लें। तो इस तरीके से ये परिपथ बना हुआ है। हम मानेंगे कि ये दो आयतों को मिलकर बना है और ये एक आयत में धारा इस ओर बहती है और एक आयत में धारा दूसरी ओर बहती है। तो आप देखेंगे कि बीच का जो इनका उभयनिष्ठ भुजा है वहाँ पर तो ये धाराएँ एक दूसरे को निरस्त कर देंगी, तो इसमें कोई धारा नहीं है क्योंकि ली हुई धाराएँ एक दूसरे को निरस्त कर देती हैं। पर इसका लाभ हमको यह हो गया कि यदि मैं फिर से ये बनाऊँ चित्र तो हमारे पास एक आयत या एक परिपथ तो यह हो गया और एक परिपथ दूसरा हो गया, जिसमें धारा दूसरी ओर बह रही है। मान लीजिए जो परिपथ हॉरिजॉन्टल है, क्षैतिज दिशा में है, उसको एक कह दूँ और दूसरे को दो कह दूँ, तो अब जो m का मान होगा वह बराबर होगा m1 पहले परिपथ की वजह से द्विध्रुव और प्लस m2। मान लीजिए कि इनकी जो आकार हैं वह इस तरीके से हैं कि A B और तो छोटी भुजा A के बराबर है, बड़ी भुजा B के बराबर है, तो m1 बराबर हो जाएगा। अब देखिए आप दाएँ हाथ का नियम लगाएँ तो m1 होगा I गुणा A1 plus I गुणा A2, जहाँ A1 और A2 इन दोनों के क्षेत्रफल हैं, और इनकी दिशा दाएँ हाथ के नियम से निकालेंगे तो A1 की दिशा आएगी प्लस Z और A2 की दिशा आएगी प्लस Y। तो इसको हम लिख सकते हैं I, क्षेत्रफल का मान है AB और इसकी दिशा है Z plus I AB और A2 की दिशा है Y। तो यह इसका जो मैग्नेटिक मोमेंट होगा ये होगा। तो यदि इससे बहुत दूर हम चुंबकीय क्षेत्र निकालना चाहें या चुंबकीय वेक्टर पोटेंशियल निकालना चाहें तो इस m का मान निकालकर हमको वह मिल सकता है। तो अब मैं इस व्याख्यान का अंत करना चाहूँगा आपको एक प्रश्न के साथ छोड़ते हुए। तो प्रश्न यह है कि यदि मेरे पास एक विद्युत परिपथ इस प्रकार का है कि इसमें हर X Y plane, Y Z plane और जेड एक्स प्लेन पर एक आर त्रिज्या का एक वक्र बनता है जो एक वृत्त का हिस्सा है और इसमें धारा आई बह रही है। तो दिए गए धारा परिपथ के लिए चुंबकीय ध्रुव, द्विध्रुव M ज्ञात करें। और इसमें आपको संकेत दे दूँ कि क्योंकि जो एरिया है वह तीनों दिशाओं में है तो इसमें इसका आई घटक भी होगा, जे घटक भी होगा और के घटक भी होगा। तो इस प्रश्न के साथ आपको छोड़ते हुए मैं आपका धन्यवाद कहता हूँ और इस व्याख्यान की समाप्ति करता हूँ।